नमस्कार में विक्टम और आप देखने रज़त एक्सपेस निश्ट देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपनी अमोल लिराया जरूर थे आई आपको दिखाते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सुरक्षा के मद्दे नजर लिया गया है जैकलीन का कहना है कि 18 जुलाई को वो कोर्ट में सुनवाई के दौरान जैकलीन के साथ सुकेस चंदर शेखर भी वीडियो कॉनफ्रेंसिंग के जरिए जुड़ा था इसी दौरान सुकेस चंदर शेखर की ओर से उन्हें आप पत्त जैकलीन का कहना है कि नोने पुलिस और जेल अथौर्टी से शिकायत भी की पर इस मामले पर कोई भी कारिवाई नहीं हुई है लगातार सामने आ रहे है आप पत्ती जनक चिट्थी से परिशान होकर जैकलीन ने कोट से मांग की हो कि वो जेल अथौर्टी और पुलिस को ने देश दे ताकि सुकेस चंदर शेखर किसी भी प्रकार से उन्हें पत्र ना भीज़ सके साथ ही वो कोई मैसेज भी न भीज़ पाए इसके अलावा इस प्रकार के बयान भी जारी करने पर रोक लगाई जाए अब इस मामले में जेल अर्थौर्टी द्वारा की गई कारिवाई के बारे में रिपोर्ट तलब की जाएगी अगली सुनवाई 17 जनवरी को होगी ये पूरा मामला दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में चल रहा है आपको बता दें कि कौन मैं सुकेश चंदर्शेखर से जुड़े 200 करोड के मनी लॉंडरिंग के मामले में साल 2021 के दिसंबर महिने में जैकलीन का नाम भी सामने आया था इसके बाद एडी की जास में जैकलीन को भी आरोपी बनाया गया इस मामले में एक्टरिस से कई बार पूस्तास भी की गई है जिसमें सामने आया कि जैकलीन सुकेश के साथ रिष्टे में थी और जेल में उससे मिलने जाया करती थी वहीं सुकेश भी उन्हें महेंगे तौफे दिया करता था दोनों की कई तस्वीरें भी सोशल मेडिया पर वारल हो चुकी है इस बारे में जैकलीन की ओर से कोई भी आधिकारिक बयान कभी भी जारी नहीं किया गया फिलहार ये मामला अभी भी चल रहा है आपको बता दें कि इसी साल एडी ने तिहार जेल में कैज ठग सुकेश चिनरशेखर को पीए मेले के तहट गिरफतार कर रिमांड कर लिया था सुकेश पर दिल्ली के रजोकरी की रहने वाली जपना नाम की महिला से चार करोर रुपे की ठगी का आरोप लगा था कहा गया कि ये रखम सुकेश ने कई दुनों में थोड़ा थोड़ा करके वसूल किया था